नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे राष्ट्रपति से संबंधित महत्वपूर्ण अनुच्छेद। विभिन्न भर्ती परीक्षाओं में राष्ट्रपति के अनुच्छेद पूछे जाते हैं, तो आज के वीडियो में शॉर्ट तरीके से आप लोगों के सामने इनके अनुच्छेदों की चर्चा करने वाले हैं। तो पहला अनुच्छेद लेते हैं, अनुच्छेद बावन। इसमें उल्लेख किया गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। तो अनुच्छेद बावन में उल्लेख किया गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद तिरपन। केंद्रीय कार्यपालिका की समस्त शक्तियां राष्ट्रपति में निहित होगी। अनुच्छेद तिरपन है जिसके अंदर उल्लेख किया गया है कि केंद्रीय कार्यपालिका की जितनी भी शक्तियां हैं वे सब राष्ट्रपति में निहित होगी, क्योंकि राष्ट्रपति एक संवैधानिक प्रधान होता है देश का। और अगला अनुच्छेद रहेगा अनुच्छेद चौवन। तो अनुच्छेद चौपन के अंदर उल्लेख किया गया है राष्ट्रपति का निर्वाचक मंडल। तो राष्ट्रपति का जो निर्वाचक मंडल होता है, राष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन-कौन लोग भाग ले, भाग ले सकते हैं, उन सब का उल्लेख अनुच्छेद चौपन के अंदर किया गया है। तो राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग लेते हैं लोकसभा, राज्यसभा व राज्यों की विधानसभाओं के केवल निर्वाचित सदस्य हैं, जो अपने हैं कौन निर्वाचित सदस्य किसके, लोकसभा के, राज्यसभा के और राज्यों की विधानसभाओं के केवल निर्वाचित जो सदस्य हैं जो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। तो दोस्तों इन्हीं के साथ आप लोगों को बता दें, दिल्ली व पांडिचेरी केंद्र शासित प्रदेशों की विधानसभाओं के सदस्यों को भी इसमें शामिल किया गया है। तो दोस्तों राष्ट्रपति के निर्वाचन में लोकसभा, राज्यसभा, राज्यों की विधानसभा व दिल्ली व पांडिचेरी की केंद्र शासित प्रदेशों की विधानसभाओं के सदस्यों को जो निर्वाचित सदस्य हैं वह राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग ले सकते हैं। तो अगला अनुच्छेद रहेगा अनुच्छेद पचपन। तो इसमें बताया गया है राष्ट्रपति के निर्वाचन की विधि का उल्लेख किया गया है कि राष्ट्रपति का निर्वाचन किस विधि से होगा, उसका उल्लेख अनुच्छेद पचपन के अंदर किया गया है। तो दोस्तों आप लोगों को पता है कि राष्ट्रपति का निर्वाचन थॉमस हेयर द्वारा प्रतिपादित आनुपातिक प्रतिनिधित्व की जो एकल संक्रमणीय मत पद्धति है, इसका प्रयोग राष्ट्रपति के निर्वाचन में किया जाता है। तो राष्ट्रपति के निर्वाचन की विधि का उल्लेख अनुच्छेद पचपन के अंदर किया गया है। तो अगले अनुच्छेद की बात करते हैं, अगला अनुच्छेद रहेगा अनुच्छेद छप्पन। तो अनुच्छेद छप्पन के अंतर्गत उल्लेख है कि राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होगा। तो राष्ट्रपति का आप लोगों को सभी को पता है कि राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है। सामान्यतः राष्ट्रपति का कार्यकाल पांच वर्ष का होता है, लेकिन अगर राष्ट्रपति चाहे तो इस अवधि से पूर्व ही अपना त्याग पत्र उपराष्ट्रपति को दे सकता है और उपराष्ट्रपति इस त्याग पत्र की सूचना लोकसभा अध्यक्ष को देता है।
तो राष्ट्रपति का कार्यकाल अनुच्छेद छप्पन के अंदर उल्लेख कर रखा है। और अभी जैसे राष्ट्रपति का कार्यकाल हो गया तो अगला अनुच्छेद रहेगा अनुच्छेद सत्तावन। इसमें दे रखा कि भाई राष्ट्रपति अगर अपना कार्यकाल पूर्ण कर लेता है तो इसका पुनः निर्वाचन क्या हो सकता है? तो अनुच्छेद सत्तावन के अंदर राष्ट्रपति के पुनः निर्वाचन का उल्लेख किया गया है। तो दोस्तों आप लोगों को बता दें कि राष्ट्रपति कितनी भी बार पुनः निर्वाचित हो सकता है, इसका ऐसा कोई प्रतिबंध नहीं है कि राष्ट्रपति एक बार ही निर्वाचित होगा या एक व्यक्ति, ऐसा कोई उल्लेख नहीं है। राष्ट्रपति कितनी ही बार निर्वाचित हो सकता है। और अगला अनुच्छेद रहेगा राष्ट्रपति पद की योग्यताएं। अनुच्छेद अट्ठावन में राष्ट्रपति पद की योग्यताएं दी गई हैं। ये जैसे योग्यताएं हैं, जैसे न्यूनतम आयु पैंतीस वर्ष होना चाहिए, ये परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है। राष्ट्रपति पद हेतु योग्यताएं, इनमें से आयु कितनी होनी चाहिए, तो पैंतीस वर्ष न्यूनतम आयु दी गई है और लोकसभा सदस्य निर्वाचित होने के योग्य होना चाहिए। अगली अनुच्छेद है अनुच्छेद उनसठ, तो इसमें राष्ट्रपति पद की शर्तें दी गई है। तो अनुच्छेद उनसठ में राष्ट्रपति पद की शर्तें दे रखी है। और अनुच्छेद साठ रहेगा, अनुच्छेद साठ में राष्ट्रपति पद की शपथ के बारे में उल्लेख किया गया है। तो राष्ट्रपति तो दोस्तों अनुच्छेद साठ राष्ट्रपति की शपथ है। तो राष्ट्रपति अपने पद की शपथ किसके सामने लेता है? तो राष्ट्रपति अपने पद की शपथ सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के समक्ष अपने पद की शपथ लेता है। अगर मुख्य न्यायाधीश उपस्थित नहीं होता है तो जो भी वरिष्ठतम उपस्थित न्यायाधीश होता है उसके समक्ष राष्ट्रपति अपने पद की शपथ लेता है। और अगला अनुच्छेद रहेगा अनुच्छेद इकसठ, सिक्सटी वन। इस अनुच्छेद में उल्लेख किया गया है राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है। तो दोस्तों आप लोग बता दीजिए राष्ट्रपति पर महाभियोग किस सदन द्वारा प्रस्तावित किया जा सकता है? तो दोस्तों आप लोगों को मैं बता दूं तो राष्ट्रपति पर महाभियोग संसद के किसी भी सदन द्वारा प्रस्तावित किया जा सकता है। तो अगला अनुच्छेद रहेगा अनुच्छेद बासठ। तो अनुच्छेद बासठ में उल्लेख किया गया है राष्ट्रपति के राष्ट्रपति पद के खाली होने के संबंध में प्रावधान किया गया है। अगर राष्ट्रपति का पद खाली हो जाता है तो उसके संबंध में जो भी प्रावधान है जो अनुच्छेद बासठ में उल्लेखित किया गया है। तो दोस्तों आज के वीडियो में राष्ट्रपति से संबंधित बावन से लेकर बासठ अनुच्छेद अपन ने आज के वीडियो में जाने हैं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं। इन अनुच्छेदों को आप जरूर आराम से देखिएगा और परीक्षाओं में, विभिन्न भर्ती परीक्षाओं में ऐसे प्रश्न इनसे संबंधित आते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और उपयोगी लग रहा है वीडियो तो आप अपने दोस्तों तक शेयर भी कर सकते हैं। धन्यवाद।